Arunbhoomi के तमाम दर्शकों के सामने आज हम एक छोटा सा अपडेट लेकर के आए हैं। ये अपडेट जो हम Voter आईडी कार्ड इस्तेमाल करते हैं, जिसको कि हम EPIC या EPIC के नाम से भी जानते हैं, इसको लेकर के है। हमें मिली जानकारी के अनुसार आधार कार्ड का जो लिंकेज है, जो Voter आईडी कार्ड के साथ, इसको अनिवार्य करने का वो सोच रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ जो ऑर्डर उन्होंने दिया है उसमें voluntary शब्द का इस्तेमाल किया गया है। Voluntary मतलब आप अपनी मर्ज़ी से, अपनी स्वेच्छा से आप आधार और Voter आईडी को लिंक करवाएं, ऐसा इलेक्शन कमीशन का कहना है। हमें मिली जानकारी के अनुसार जो voters है, लोहित ज़िले के ही नहीं बल्कि मैं पूरे अरुणाचल की बात कर रहा हूँ, सबसे पहले तो वो अपने BLO से संपर्क करें। BLO से संपर्क करने के बाद आप Form जो 6B करके है, Form 6B को आप फिलअप करें, उस पर आप अपना Aadhar Numbers डालें, उसके बाद अपना सिग्नेचर, डेट वगैरह लिख करके और मोबाइल नंबर लिख करके आधार कार्ड और अपना इलेक्शन कार्ड का Xerox कॉपी इस Form में लगाएं। इस Form में आप एनक्लोज करने के बाद आप अपने BLO से संपर्क करें और BLO से संपर्क करने के बाद आप अपने BLO को ये सबमिट कर सकते हैं। या अगर आप मान लीजिए कि आपको अपने BLO से मिलने में कोई परेशानी आ रही है, तो आप अपने ज़िले के District Election Office में जा कर के आप Form 6B, याद रखिएगा 6B, 6B को आप कलेक्ट करके पूरी तरह से फिलअप करके आप सीधे ऑफिस में भी आप आकर के दे सकते हैं। जब हमने यहाँ District Election Office में बात की तो हमें पता चला कि ये जो लिंकेज है ये December 31st, December 2022 तक जारी रहेगा, जब तक कि voters का आधार कार्ड और इलेक्शन कार्ड लिंक नहीं हो जाता। ये जो फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से लिया जा रहा है, ये है वोटिंग में डुप्लीकेसीज को रोकने के लिए। आपने कई बार देखा होगा कि कई सारे जो लोग हैं वो अरुणाचल प्रदेश में अपना वोट कास्टिंग करने के बाद में फिर अपना जो नेटिव जगह है वहाँ पर जाकर के भी अपना वोट कास्टिंग करते हैं, जो कि पूरी तरह से गलत है और नियम के विरुद्ध है। तो इसी चीज़ को समाप्त करने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये पॉलिसी लेकर के आई है आधार कार्ड लिंकेज का। हम अपने चैनल के माध्यम से भी आप सभी को निवेदन करते हैं कि जितनी जल्दी हो सके आप Form 6B को लेकर के फिलअप करके अपने BLO को सबमिट करें या अपने ज़िले के District Election Office में जा कर के इस Form को आधार कार्ड और आपके Voter आईडी कार्ड के साथ में Xerox एनक्लोज करके आप यहाँ जमा कर दें। तो ये था एक हमारा छोटा सा अपडेट आप सभी के लिए इलेक्शन कार्ड से जुड़ा। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।